हेलो, गुड मॉर्निंग बच्चों। मैं महिमा एक बार आपके सामने फिर उपस्थित हुई हूँ एक क्लास को लेकर, जो पिछली क्लास में मैंने आपको संज्ञा और सर्वनाम सिखा चुकी हूँ कि संज्ञा क्या होते हैं और सर्वनाम क्या होते हैं। आज इस क्लास में मैं आपको संज्ञा सर्वनाम परिचय यानी उसका अभ्यास कार्य करवा रही हूँ, ताकि आप अच्छी तरह से अभ्यास करें और प्रैक्टिस करें, तभी आप अच्छी तरह से उसे सीख पाएंगे, राइट। तो चलिए मैं संज्ञा और सर्वनाम का अभ्यास कराती हूँ और आपको बताना चाहती हूँ कि इस संज्ञा, जो संज्ञा शब्द दिए हुए हैं उनके सर्वनाम क्या बनेंगे और जो सर्वनाम शब्द दिए हुए हैं उसकी संज्ञा क्या बनेगी, राइट। तो चलिए सबसे पहले हमें ये सैनिक दिखाई दे रहा है और हमारे पास संज्ञा दी हुई है सैनिक का, है ना। हमारे पास एक सैनिक है, सैनिक कह दी हुई है। अब हमें इसके सर्वनाम बनाने हैं। अब आप बच्चों देखिए, जब हम इसके सर्वनाम बनाएंगे तो वह सैनिक, वह के लिए हम क्या लगाएंगे? सह, है ना। क्यों? क्योंकि पुल्लिंग है और मैंने आपको सिखाया हुआ है कि पुल्लिंग में स चलता है। अगर यहाँ पे लिखते हैं यह सैनिक, अगर वह सैनिक की जगह आ जाता है यह सैनिक, तो यह के लिए आपको क्या आएगा? अयम, अयम, है ना। अब आप और आप आगे चलते हैं और बताइए जो, जो के लिए क्या आएगा? यह, जो सैनिक। तो ये सारे सर्वनाम यहाँ पे कह, कौन सा सैनिक, कौन सैनिक, तो कह, ये हमारे सारे सर्वनाम हमने सीखे। इस तरीके के जो भी सर्वनाम हमारे पास आ जाएगा वो, वो आपका क्या बनेगा? पुल्लिंग का बनेगा। अब आप यहाँ देखिए, मैंने आप तब जब समझाए थे सर्वनाम बच्चों तो मैंने बताया था कि ये अलग तरीके से चलते हैं, इसलिए ये अलग लग रहे हैं। बाकी देखिए सह, यह और कह एक जैसे आपको नज़र आ रहे हैं, एक ही फॉर्म में नज़र आ रहे हैं, राइट। तो आपने ये सैनिक हमारा जो है संज्ञा है, इसके लिए सह आ सकता है सर्वनाम, है ना। अयम, यह, कह, और भी बहुत सारे सर्वनाम होते हैं जो हमारे पास आ सकते हैं। और ये मैं मेन मेन आपको सर्वनाम बता रही हूँ और आप, आप ये देख रहे हो, इसको आपको पता चल रहा है कि ये सह, यह और क सब एक जैसे ही सर्वनाम नजर आ रहे हैं, एक ही फॉर्म में सर्वनाम नजर आ रहे हैं, राइट। तो चलिए अब हमारे पास सैनिक जो है पुल्लिंग है और ये एक वचन है, क्लियर। तो इसलिए हमारा यहाँ सर्वनाम भी पुल्लिंग और एक वचन बना। अब पुष्पे, दो फूल नजर आ रहे हैं। पुष्पे हमारा, हमारा कौन सा लिंग है? नपुंसक लिंग, है ना। हमारा पुष्पे नपुंसक लिंग है और ये हमारा जो है द्विवचन में है, ओके। तो अब हम जो इसके सर्वनाम लिखेंगे, देखिए जब नपुंसक लिंग में हमने आपको क्या बताया, एक वचन के लिए तत् और द्विवचन के लिए क्या बताया है, ते, है ना, वह के लिए। और अयम, अयम द्विवचन आपको हमने क्या बताया, अयम इमौ, है ना, ये अयम इमौ ये तो पुल्लिंग हुए। अब हमारे ये किसमें है, नपुंसकलिंग में। नपुंसकलिंग में क्या आ जाएगा कि इदम इमे, है ना, ये द्विवचन, राइट। और देखिए यह जो फूल, तो जो फूल में हमारा कि यह यौ, अब ये नपुंसकलिंग है, नपुंसकलिंग में तत् ते ताने, तो ये ओके किम के कानी। तो आप ये देखिए नपुंसकलिंग द्विवचन में सारे सर्वनाम कैसे जा रहे हैं, ते, इमे, ये और के, राइट। इसमें से कोई भी सर्वनाम आ सकता है, आपको मैं सर्वनाम बनाना सिखा रही हूँ, राइट। चलिए हम और आगे चलते हैं। वस्त्राणि, ये हमारा क्या है, नपुंसकलिंग, और ये हमारा जो है बहुवचन, ठीक है। अब वस्त्राणि बहुवचन है, तो अगर हम बात करें तानी, तत्ते तानी, ये हमारा क्या हुआ, तानी। और इमा, अब इदम इमे इमानी, इमानी, राइट। जो वस्त्र यानी और कानी, इस तरीके से हमारे सर्वनाम बनते हैं। और दे, आप देखेंगे ये एक जैसे एक ही फॉर्म में चल रहे हैं, एक ही तरीके से चल रहे हैं। अब ये देखिए कन्या, हाँ ये दो कन्याएं हैं, यहाँ रॉन्ग लिखा हुआ है, ये दो कन्याएं हैं, तो यहाँ पे क्या आएगा, कन्ये, ठीक है। जो कन्या है ये क्या है हमारा, दो कन्याएं हैं, तो ये हमारा बनेगा स्त्रीलिंग और द्विवचन, ठीक है। अब स्त्रीलिंग द्विवचन में आपको पता है बच्चों क्या है, सा ते तहा, सा ते तहा, तो यहाँ पे क्या बनेगा, ते, है ना, वे। और अगर हम बात करें ये दोनों, ये इदम माने ये दोनों, तो यहाँ क्या बनेगा, एशे, है ना, एशे बन सकता है, एशे, राइट। और देखिए क्या बनेगा, हम हम और क्या लगा सकते हैं, ये द्विवचन, और हम क्या स्त्रीलिंग में लगा सकते हैं, और हमारे पास क्या आएगा, के। अब देखिए सब में जो स्त्री स्त्रीलिंग द्विवचन जा रहे हैं वो स्त्रीलिंग द्विवचन ये सर्वनाम निकल के आ रहे हैं। तो ए, आप देख रहे हैं ना, एक ही फॉर्म में सारे सर्वनाम चल रहे हैं, राइट। चलिए अब ये पुस्तकानी हमारा क्या है, नपुंसकलिंग और बहुवचन, राइट। अब नपुंसकलिंग पुस्तकानी, तो इसमें हमारा क्या आएगा, तानी। अगर हम करेंगे ए तानी, है ना, ये हमारा सर्वनाम बन रहे हैं, सर्वनाम निकल के आ रहे हैं, यानी जो, यानी आपको ये मैं क्लास दे चुकी हूँ, सर्वनाम सिखा चुकी हूँ। अगर कहीं आपको सर्वनाम की क्लास देखनी है तो आई बटन पे क्लिक करके आप सर्वनाम की क्लास देख सकते हैं, वहाँ मैंने डिटेल में आपको सब कुछ समझाया हुआ है। और यहाँ पे कहानी इस तरीके से हमारे चलेंगे। देखिए अब ये बच्चे हैं बहुत सारे, अब इन्होंने यहाँ पे हमें सर्वनाम दे दिया है ते, है ना, ते बहुवचन है, बच्चे पुल्लिंग है, तो हमारा ये ये क्या बन रहे हैं? बालाहा, है ना। तो हमारे पास क्या रहे ये? बालाहा। सर्वनाम हमें लिखना है तो हमने लिखा बालाहा। और ये बालाहा हमारा क्या है बच्चों? हमारा ये है पुल्लिंग बहुवचन। और इसमें ते आ सकता है, ए ते आ सकता है, इसमें ये आ सकता है, ये सर्वनाम आ सकता है, और इसमें के सर्वनाम आ सकता है, राइट। अब और आगे चलते हैं बच्चों, और देखिए सर्वनाम क्या है, यहाँ कन्या है। कन्या यानी आपका क्या हुआ, ये स्त्रीलिंग और बहुवचन, राइट। अब स्त्रीलिंग बहुवचन में हमारा क्या जा रहा है? ताहा, है ना, सा ते ताहा, ता, और फिर आ जाएगा ए ताहा। अगर हम आ, यह की बात करें तो ए ताहा, और हमारा जैसे के का है तो कहा, यह, ये हमारा जो, कहा और यह जो, ये हमारे स्त्रीलिंग बहुवचन के, के हैं। अब ये हमारे पास देखिए, ये हमारा जो ये शो कर रहा है, ये एरो दिखा रहा है, यानी हमें फल है, फल के लिए तत् आ सकता है, है ना, यत आ सकता है, राइट। और, और इधर क्या आ सकता है, एक फल है तो किम आ सकता है, ये थोड़ा सा फर्क हो जाता है हमारा, किम आ सकता है। और हमारे पास क्या आ सकता है, और जो आ सकता है तो यत आ सकता है। तो इस तरीके से हमारे पास ये सर्वनाम यत हमने लिख लिया था पहले, तत् हमारा यत, तत् और एतत्, ओके। तो ये हमारे फल के लिए आए हैं और हमारा यहाँ बनेगा, हम यहाँ पे सेव फलम भी लिख सकते हैं और हमारा यहाँ पे फलम भी आ सकता है, दोनों आ सकते हैं, राइट। और ये हमारा जो है हमारा नपुंसकलिंग एक वचन है, ओके। आपको बात समझ आ रही है हम क्या सीख रहे हैं? हम यहाँ पर चित्रों के माध्यम से सर्वनाम बनाना सीख रहे हैं और संज्ञा बनाना सीख रहे हैं। सर्वनाम हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके से सर्वनाम बना सकते हैं, जो हमारे पास वह, यह, कौन, जो, इस तरीके के सर्वनाम होते हैं जो हम सीख रहे हैं, राइट। अब ये देखिए भूषणानी, भूषणानी यानी आपका होगा नपुंसकलिंग बहुवचन, ओके, नपुंसकलिंग बहुवचन। अब इसका क्या आ सकता है, अब अगर यह कहेंगे तो तानी, राइट, है ना, यानी मना जो, फिर एतानी यह, वह, जो, एतानी यह, और आप जाएगा कानी, कानी माना कौन, ओके। अब ये देखिए इन्होंने जैसे यहाँ पे हमें सह सर्वनाम दे दिया है, राइट। इसमें सह आ सकता है, इसमें हमारा यहाँ यह आ सकता है, है ना, और हमारा एषः आ सकता है हमारा यहाँ पर। इसके लिए हमारे पास और क्या आ सकता है, कह के लिए ये हमारा यहाँ पे कह आ सकता है, एषः, है ना, कह। तो ये हमारे पास सारे सर्वनाम आ रहे हैं, राइट। पत्राणी, पत्राणी हमारा क्या है, हमारा पत्राणी जो है नपुंसकलिंग बहुवचन। ओके, तो अब ये देखिए पत्राणी, इसमें फिर वही आ सकता है आपका। पत्राणी का अगर हम सर्वनाम लिखेंगे तो क्या लिखेंगे यहाँ पर? यहाँ पर आ जाएगा तानी, है ना, और यानी, एतानी और कानी। इस तरह से हमारे सारे सर्वनाम और संज्ञा आते हैं। अब छात्रा, छात्रा जो है हमारा बहुवचन है। देखिए अब ये छात्रा, छात्र एक अगर मेल, अगर मेल पर्सन है या हम बोले कि पुल्लिंग है तो छात्र है, छात्रौ, छात्राः, तभी भी छात्राः बनता है। अगर ये स्त्रीलिंग है तो भी क्या बनता है? छात्रा, छात्रे, छात्राः। तो हमारा दोनों ही उसमें पुल्लिंग में भी बहुवचन छात्रा बनता है और स्त्रीलिंग में भी छात्रा बनता है। तो अब हम आपको क्या बताएंगे? हम बताएंगे पुल्लिंग बहुवचन भी है ये और आपका स्त्रीलिंग बहुवचन भी है, राइट, दोनों बन रहे हैं। ओके, तो आप ये देखिए अब इसको अगर हम पुल्लिंग में जाते हैं तो लिखते हैं सह तौते, है ना, ये आपके पुल्लिंग के सह तौते, और ये हो जाएगा के, के माना कौन, ये माना जो, एषा, एषौ, एषे और एते, ये सारे सर्वनाम हैं आपके पास। ये सारे सर्वनाम देखिए एक ही फॉर्म में चल रहे हैं, है ना, ये पुल्लिंग के। अगर हम स्त्रीलिंग बनाते हैं इसमें तो स्त्रीलिंग के क्या बनेंगे आपके? स्त्रीलिंग के बनेंगे ताहा, राइट, कहा, यह, एताहा और एषा। तो हमारे ये छात्रा के साथ, अगर छात्रा अगर स्त्रीलिंग में है और पुल्लिंग में है, दोनों में फर्क होगा, दोनों में ये आएंगे। और अगर ये मिक्स है तो छात्रा आप कुछ भी लगा सकते हैं ना, किसी भी रूप में आप ले सकते हैं इसमें, जो आपके सेंटेंस के मुताबिक, जो सेंटेंस के हिसाब से समझ आता है वही हम लगाते हैं, राइट। तो चलिए हम आगे और चलते हैं। अब फलम का फलम यानी नपुंसकलिंग है, तो हमारा ये क्या बना? नपुंसकलिंग एक वचन। ओके, अब नपुंसकलिंग में एक वचन में क्या होगा? एक वचन में तत्, राइट, एतत्, और हमारा क्या होगा बच्चों? यत, किम, ये फर्क हो जाता है किम के कानी, राइट। इस तरीके से हमारे पास ये सर्वनाम आते हैं। ओके, और आगे देखते हैं वृक्षौ। वृक्षौ हमारा क्या है बच्चों? ये वृक्षौ दो वृक्ष है, है ना, और ये पुल्लिंग है हमारा। ये क्या है यहाँ पे? पुल्लिंग द्विवचन। ओके, तो पुल्लिंग द्विवचन है, तो अगर हम वह का लगाएंगे तो हमारा क्या बनेगा? तौ, यौ, यौ माना जो, कौ, ये सारे सर्वनाम इसके लिए प्रयोग हो सकते हैं। एतौ, राइट, एतौ। तो इस तरीके से हमने देखा कि हमारे देखो एक ही हर फॉर्म में एक जैसे चल रहे हैं। ओके, तो आगे और चलते हैं और देखते हैं क्या है हमारे पास। बालकः, है ना, बालकः क्या है? पुल्लिंग एक वचन। ओके, तो इसमें हम कौन कौन से सर्वनाम हमारे आ सकते हैं? इसमें एक वचन में सह, यह, राइट, और कह एषः अयम, राइट, अयम माना होता है यह, एषः माना भी यह होता है, क माना कौन, यह माना जो, स माना वह। चलिए आगे और चलते हैं। हमारे पास आता है नृपः। नृपः मतलब राजा, राजा मतलब ये क्या हुआ हमारा, ये हुआ पुल्लिंग एक वचन। ओके, फिर वही आएगा सह, है ना। नेक्स्ट आ जाएगा यह, जो, कह, कौन, और हमारे पास क्या आ जाएगा एषः, ओके, ये अयम। ये सब वही सर्वनाम आएंगे जो हमारे बालक के साथ आए हैं, क्योंकि बालक भी पुल्लिंग एक वचन है, नृप भी पुल्लिंग एक वचन है, तो सारे सर्वनाम उसके लिए वही प्रयोग किए जाएंगे, राइट। आगे चलते हैं। आगे हमारे पास देखिए ये लते, लते क्या है, लते हमारे पास है लता, लते, लता, स्त्रीलिंग द्विवचन। ओके, तो अब स्त्रीलिंग द्विवचन में स, सॉरी सा ते तहा, तो ते आएगा, के या के मना कौन आएगा, ये माना जो आएगा, और एशा एशे आएगा, एशे आएगा, और आपका ए, एते आएगा, राइट। इस तरीके से आप देखो सब एक ही फॉर्म में चलते चले जा रहे हैं। नेक्स्ट चलते हैं, नेत्रम। नेत्रम हमारा क्या है बच्चों, ये नपुंसकलिंग एक वचन। ये तो आपको अच्छी तरह से आ गए होंगे, नपुंसकलिंग एक वचन, है ना। मैंने लिंग की भी क्लास डाली हुई है, आप बच्चों को लिंग में कहीं प्रॉब्लम आ रही है तो वहाँ आप मेरे लिंग वाली video पर भी जा कर के देख सकते हैं, राइट। आगे हमारे पास ये नेत्रम, नेत्रम क्या है, नपुंसकलिंग एक वचन, तो यहाँ पे कौन से सर्वनाम आ सकते हैं, तत् आ सकते हैं, राइट, यत आ सकता है, ओके, एतत् आ सकता है, है ना, और हमारा इदम आ सकता है। ये थोड़े से अलग से चलते हैं, वो आ सकते हैं, और किम आ सकता है, ओके, यत आ सकता है, ये यत, तत्, यत, एतत्, इदम, किम, ये सारे सर्वनाम कैसे भी आ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट बालिका। बालिका का मतलब क्या है, स्त्रीलिंग एक वचन के। अब स्त्रीलिंग एक वचन में सा, राइट, एषा, और आपका कहा, का, या, है ना, और इयम, ये फर्क है। ओके, अब ये हमारे पास लास्ट क्या आ रहा है, लास्ट आ रहा है सिंह। सिंह मतलब पुल्लिंग एक वचन। ओके, पुल्लिंग एक वचन में हमारे पास क्या आएगा, पुल्लिंग एक वचन, इसमें वही पुल्लिंग एक वचन है तो हम सह लगा सकते हैं, यह लगा सकते हैं, यह माना जो, और सह आ सकता है इसमें, और हमारे पास ये इसमें यह आ सकता है कि कह आ सकता है, कह माना कौन, और इसमें तत् आ सकता है, वह शेर, और हमारे पास क्या आ सकता है इसमें एषः आ सकता है। ओके, इस तरीके से हमारे पास ये आ सकते हैं, राइट। अब आपने देखा बच्चों, ये देखिए आपको जो ये सारे चित्र है, चित्र के माध्यम से मैंने आपको संज्ञा और सर्वनाम समझाने की कोशिश की है, उसकी प्रैक्टिस कराई है, राइट। अब एक सैनिक, एक पुल्लिंग है और एक वचन है, उसके साथ कौन-कौन से सर्वनाम आ सकते हैं, कॉमन और भी होते हैं, बहुत होंगे वो सर्वनाम आ सकते हैं, लेकिन जो मैंने एक नॉर्मल एक कॉमन आते हैं वो बताए हैं कि वो कौन-कौन से सर्वनाम आ सकते हैं, राइट। और आपको ये बताने की कोशिश, सबसे मेन पॉइंट ये है बच्चों कि मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि आप जो है ये देखिए एक ही फॉर्म में एक ही तरीके से चलते हैं, आपको याद करना आसान होगा, है ना। स अयम, अयम वाले जो रूप होते हैं वो अलग तरीके से चलते हैं, उसे मैंने कहा था आप रिवाइज कर लेना, लर्न कर लेना, ताकि आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हो, ओके। और ये देखिए नपुंसकलिंग में, नपुंसकलिंग में सारे में एक ही मात्रा आ रही है, राइट। इसी तरीके से आपके पास जो जा रहा है देखिए तानी, इमानी, यानी, कानी, एक ही, एक ही फॉर्म में चले हैं, ते, एशे, के, ये, के, है ना। और पुस्तकानी, तानी, तानी, यानी, कानी, ये सब है। और इसमें बालाहा, है ना, ए, ए ते आ गया है सर्वनाम, तो ए ते ये के, इस तरीके से आपका देखिए सारे हर फॉर्म में चल रहे हैं। तो आपको सर्वनाम शब्द छांटना आ जाएगा और किस तरह से आपको प्रयोग होना लगभग लगभग याद करना आपको आसान हो जाएगा, ओके। तो इस प्रैक्ट-, इसकी प्रैक्टिस करिए बच्चों, है ना। एक कोई भी शब्द रखिए अपने पास और उसके सारे सर्वनाम, अ, रिवाइज करिए, आपको साथ के साथ याद होते जाएंगे, ओके। तो चलिए बच्चों, मैंने कोशिश की है कि आप इन इस तरीके से सीखें और आसान है तरीका ये ना। बाकी अगर आपको कहीं ऐसा लगता है कि आपको केवल एक ही सर्वनाम रखना चाहिए तो वो भी आप अलग-अलग भी सर्वनाम सीख सकते हैं, इसमें कोई, अ, दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। पर ये सर्वनाम मैंने इसलिए सिखाए हैं क्योंकि कोई भी सर्वनाम हमारे पास आ सकता है एग्जाम में, ओके। सारे सर्वनाम आपको सीखना बहुत ज़रूरी है, राइट। तो चलिए क्लास क्लोज करने से पहले मैं आपको एक बार फिर से याद दिला रही हूँ कि आप सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर प्रेस कीजिए, नियर डियर को अपने शेयर कीजिए और उन्हें इन, इन क्लासेस के बारे में उनसे डिस्कस कीजिए। तब तक के लिए good bye, okay, thank you बच्चों।